नमस्कार, Adhikar Express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी। किसी भी व्यक्ति को अपने जीवन के निर्वाह के लिए जिस सामग्री की सबसे अधिक आवश्यकता पड़ती है वो है धन यानी रुपया। धन से ही हम अपने जीवन की सभी शुरुआती आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। जिस प्रकार हमें जीने के लिए वायु एवं भोजन की आवश्यकता होती है, ठीक उसी प्रकार से धन भी हमारे जीवन में ठीक उसी अनुपात में महत्व रखता है। यदि दूसरे शब्दों में कहा जाए तो एक सुखी जीवन को व्यतीत करने के लिए धन का होना अनिवार्य है। इसलिए सरकार ने केंद्र एवं राज्य सरकार के कर्मचारियों को वेतन एवं पेंशन तथा उनके बिल पास करने और वृद्धों, विधवाओं एवं दिव्यांगों को पेंशन का धन उपलब्ध कराने के लिए जिले में एक ट्रेजरी यानी कोषागार की स्थापना की है और साथ ही इसके संचालन के लिए एक ट्रेजरी ऑफिसर यानी कोषाधिकारी की भी नियुक्ति की है, जो अर्थ यानी वित्त विभाग का एक महत्वपूर्ण अधिकारी होता है। आज हम आपको इसी ट्रेजरी ऑफिसर के विषय में विस्तार से जानकारी देंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि ट्रेजरी ऑफिसर कौन होता है, उसके कार्य यानी दायित्व क्या होते हैं तथा उसकी योग्यता क्या होती है। लेकिन चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि ट्रेजरी ऑफिसर कौन होता है। आपको बता दें कि किसी भी राज्य के पास मौजूद संपूर्ण आर्थिक संसाधन को ही राजकोष यानी ट्रेजरी कहा जाता है, जबकि इन संसाधनों का जो प्रबंधन करता है उसे ट्रेजरी ऑफिसर के नाम से जाना जाता है। यह वित्त मंत्रालय से जुड़ा अधिकारी होता है। ट्रेजरी ऑफिसर राजस्व जिले या उप जिले के सरकारी कोष या उपकोषागार का प्रभारी अधिकारी होता है। इसकी नियुक्ति वित्त विभाग द्वारा की जाती है। ट्रेजरी ऑफिसर का हिंदी में अर्थ कोषाधिकारी या कोषालय अधिकारी होता है, यद्यपि इसे संक्षेप में टीओ कहा जाता है। कोषाधिकारी समूह ख यानी बी ग्रेड का वित्त विभाग का अस्थायी राजपत्रित सरकारी अधिकारी होता है। वह जिले के कलेक्ट्रेट में स्थित जिला कोषागार में ही कोषालय यानी ट्रेजरी के सभी कार्यों को संपादित करता है। कोषाधिकारी मुख्य रूप से वित्तीय प्रशासन एवं लेखा परीक्षा अधिनियम 1985 का संचालन करने वाले मंत्री की सहायता करता है। कोषागार में असिस्टेंट ट्रेजरी ऑफिसर यानी सहायक कोषाधिकारी भी होता है, जो कोषाधिकारी की अनुपस्थिति में चाहे वह छुट्टी पर हो या आधिकारिक कार्यों पर हो, ट्रेजरी कार्यालय का कार्यभार संभालता है। उत्तर प्रदेश में ट्रेजरी ऑफिसर को वेतनमान 15,600 से 39,100 तथा ग्रेड पे 5,400 रुपये दिया जाता है तथा वेतनमान के साथ महंगाई भत्ता, आवास किराया भत्ता आदि भत्ते भी दिए जाते हैं। वहीं हरियाणा में ट्रेजरी ऑफिसर व असिस्टेंट ट्रेजरी ऑफिसर को वेतनमान 18,000 से 56,900 रुपये, जबकि कुल वेतन लगभग 90,000 रुपये मिलता है। जबकि उत्तराखंड में ट्रेजरी ऑफिसर को वेतनमान 47,000 रुपये से एक लाख इक्यावन हजार एक सौ रुपये मिलता है। जहाँ तक पदोन्नति का प्रश्न है तो उत्तर प्रदेश में ट्रेजरी अधिकारी को कुछ वर्षों की सेवा के पश्चात पदोन्नत करके वरिष्ठ ट्रेजरी अधिकारी तथा बाद में मुख्य ट्रेजरी अधिकारी के पद पर पदोन्नत कर दिया जाता है, जबकि हरियाणा में कोषाधिकारी व सहायक कोषाधिकारी को पदोन्नत करके जिला कोषाधिकारी बनाया जाता है। वहीं उत्तराखंड में कुछ वर्षों की सेवा के पश्चात कोषाधिकारी को पदोन्नत करके वरिष्ठ कोषाधिकारी बना दिया जाता है। अब चलिए हम आपको विस्तार से बताते हैं कि ट्रेजरी ऑफिसर यानी कोषाधिकारी के कार्य यानी दायित्व क्या होते हैं। ट्रेजरी ऑफिसर यानी कोषाधिकारी अर्थ यानी वित्त विभाग का एक ऐसा अधिकारी होता है जो मुख्य रूप से वित्तीय प्रशासन में मंत्री की सहायता करता है। मुख्य रूप से विभिन्न सरकारी विभागों से संबंधित राज्य सरकार के खाते में प्राप्तियों एवं भुगतान से संबंधित वित्तीय लेन देन के लिए उत्तरदायी होता है। दिन प्रतिदिन के आधार पर सभी प्राप्तियों एवं भुगतान का खाता रखता है तथा उन्हें मासिक आधार पर संकलित भी करता है और इसे राज्य सरकार के मासिक खातों के संकलन के लिए महालेखाकार यानी अकाउंटेंट जनरल को प्रस्तुत करता है। जिले में विभिन्न सरकारी विभागों के भुगतान एवं प्राप्तियों यानी लेन देन के प्रारंभिक तथा सहायक खातों की देखभाल करता है। सभी प्रकार की स्वीकृतियों एवं आहरणों का अनुमोदन करता है, जैसा कि शासन द्वारा समय-समय पर उसे सौंपा जाता है। सरकारी कर्मचारियों के जीपीएफ, ग्रेचुटी, मेडिकल बिल सहित अन्य बिलों की राशि का भुगतान कोषालय यानी ट्रेजरी से करता है। केंद्र एवं राज्य सरकार के कर्मचारियों का वेतन एवं पेंशन तथा वृद्धों, विधवाओं एवं दिव्यांगों को पेंशन उपलब्ध कराने का कार्य करता है। सरकारी रसीदों और भुगतानों के खातों को तैयार करता है तथा उन्हें आगे बढ़ाता है। वर्ष में दो बार अपने कार्यालय एवं उप कोषागार का निरीक्षण करता है तथा महालेखाकार के उपयोग में लाने के लिए कोषागार और उप कोषागार में हुई प्राप्ति और भुगतान की गई सभी शासकीय धनराशि का अनुरक्षण करता है। हालांकि कोषाधिकारी के विषय में अब तक दी गई जानकारियों के पश्चात अब आप यह भी जानना चाहेंगे कि आखिर कोषागार के इस महत्वपूर्ण अधिकारी की योग्यता क्या होती है। चलिए हम आपको बताते हैं। इस पद के लिए उत्तर प्रदेश में अभ्यर्थी को चार्टर्ड अकाउंटेंट यानी सीए होना चाहिए या किसी प्रतिष्ठित संस्थान से फाइनेंस में मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन यानी एमबीए की डिग्री होनी चाहिए तथा अभ्यर्थी की आयु 21 वर्ष से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। यद्यपि आरक्षित वर्ग के लोगों को ऊपरी आयु सीमा में छूट दी जाती है। वहीं हरियाणा में कोषाधिकारी व सहायक कोषाधिकारी पद के लिए अभ्यर्थी के पास किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से बैचलर यानी स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। इसके साथ ही हिंदी या संस्कृत में से किसी एक विषय में दसवीं पास होना चाहिए, जबकि आयु सीमा 21 वर्ष एवं 42 वर्ष के बीच होनी चाहिए। यद्यपि आरक्षित वर्ग के लोगों को ऊपरी आयु सीमा में छूट दी जाती है।
इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश में इस पद के लिए अभ्यर्थी के पास किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से बैचलर यानी स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, जबकि आयु सीमा 21 वर्ष एवं 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। यद्यपि आरक्षित वर्ग के लोगों को ऊपरी आयु सीमा में छूट दी जाती है। आपको बता दें कि इन योग्यताओं को पूरा करने के पश्चात अभ्यर्थियों को राज्य लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित परीक्षा देना होगा। जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में सफल हो जाएगा उसे दो वर्ष तक के लिए प्रोबेशन एवं प्रशिक्षण पर भेजा जाएगा। यदि प्रोबेशन के समय अभ्यर्थी का प्रदर्शन सही रहा तो उसे कोषाधिकारी के रूप में अस्थायी रूप से नियुक्त कर दिया जाएगा। मुझे आशा है कि कोषाधिकारी के विषय में अब तक दी गई जानकारियों से आपको लाभ अवश्य हुआ होगा। जहां तक कोषाधिकारी की भूमिका का प्रश्न है तो वह राज्य सरकार के खाते में प्राप्तियों एवं भुगतान से संबंधित वित्तीय लेन देन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लेकिन दूसरी ओर कई लोगों का यह भी आरोप है कि कई कोषाधिकारी उनके बिलों के भुगतान करने के नाम पर घूस की मांग करते हैं, जो बहुत ही गलत है। ऐसे भ्रष्ट अधिकारियों के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की जानी चाहिए। अब यदि आपके मन में इस विषय से जुड़ा कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। आज बस इतना ही। धन्यवाद।